तो सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आया है हिंडनबर्ग मामले में। सुप्रीम कोर्ट की ओर से अदाणी समूह को क्लीन चिट दे दी गई है। अदाणी हिंडनबर्ग मामले की SIT जांच से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है। कहा है कि सेबी की जांच में कोई भी खामी नहीं है। इस फैसले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता नलिन कोहली जुड़ गए हैं। नलिन जी, आपकी पहली प्रतिक्रिया आज ये जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का।
देखिए, एक वकील होने के नाते इसके कई पहलू हैं जो मैं आपसे अखिलेश जी शेयर करना चाहूंगा। कि पहली बात है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने कई ऐसे लोग हैं जो लगातार जाते हैं और हमेशा शंका उठाएंगे कानूनी व्यवस्था को लेके, हमारे पास आ जाती है। अब क्यों क्या है यहाँ पे, एक विदेश में कोई रिपोर्ट छपता है, देश के अंदर सेबी है, सेबी जांच कर रही है, सेबी एक संवैधानिक संस्था है, उस रूप से इसी काम के लिए बनी गई है। उस जांच के चलते किसी ने कहा कि भाई मुझे शंका है तो आप इसको किसी और को दे दीजिए जांच, ऐसे कैसे हो सकता है? और सुप्रीम कोर्ट ने इसी बात को रखा हुआ है कि हम इसको इस रूप से नहीं कह सकते कि भाई कोई शंका की बात हो तो कभी-कभी बहुत रेयर केस में हम उसको ट्रांसफर करें, और जब सेबी जांच कर रही है तो जांच होने दीजिए। तो क्या एजेंडा चलाए जाएंगे विदेश में किसी के सोच के आधार पर और देश के अंदर में किसी के राजनीतिक इच्छाओं के कारण?
जी, और इसमें कई महत्वपूर्ण बातें भी की गई हैं नलिन जी। ये भी कहा गया है, एक वरिष्ठ वकील होने के नाते आपसे पूछना चाहूंगा कि हिंडनबर्ग मामला जो था उसमें जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी, एक शॉर्ट सेलर है, सब जानते हैं कि अपने मुनाफे को देखते हुए ये इस तरह की हरकतें पहले भी कई जगह कर चुका है। तो ऐसे में आज सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि सरकार और सेबी दोनों ये देखे कि हिंडनबर्ग ने इस मामले में किसी कानून का उल्लंघन तो नहीं किया है, अगर किया है तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाए। इसको आप कितना महत्वपूर्ण मानते हैं?
बिल्कुल होना चाहिए, ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण बात है अखिलेश जी। आप इसको देखें, हिंडनबर्ग कोई ऐसी संस्था नहीं है, उसका कनेक्शन भी किसी एक व्यक्ति, विदेश में व्यक्ति के साथ है जो पैसे कमाते हैं। अब आप जो है कोई रिपोर्ट लाते हैं, पूरा शेयर बाजार तहस नहस हो जाता है, करोड़ों लोगों के जो पूंजी लगी हुई है वो हिल जाती है। उस पीरियड के अंदर में आपको कोई फायदा मिलता है या आप किसी और को फायदा पहुंचाने वाले हैं, क्या इसकी पुष्टि नहीं होनी चाहिए, इसकी जांच नहीं होनी चाहिए? भाई हमें अपनी देश की अर्थव्यवस्था, हमें भारतीयों के हितों की चिंता है और यही नरेंद्र मोदी जी की सरकार हमेशा करती आई है। इसमें सिर्फ एक ही इसमें है, अब विदेश में कोई बैठे इसको अपने खुद की इच्छा के लिए कोई इस प्रकार की जांच करे, कौन है जांच करने वाला विदेश में? कोई भाई एजेंसी है किसी सरकार की, कोई सरकारी मैकेनिज्म है क्या जो मतलब हितों की बात करिए दुनिया की? ऐसे नहीं है, एक प्राइवेट संस्था है ये। तो इसीलिए जो ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है बहुत महत्वपूर्ण है।